Salman Khan ने विकी जैन और Sana Raees Khan की दोस्ती के बारे में एक गुप्त सुराग दिया और लगाई घर वालों की क्लास और क्या-क्या हुआ इस लेटेस्ट एपिसोड में, चलिए आपको बताते हैं। नमस्कार, मैं हूं रोहित भामला और आप देख रहे हैं Reporter Ji. Bigg Boss 17 का लेटेस्ट एपिसोड पूरी तरह से शो के होस्ट सलमान खान के इर्द गिर्द घूमता रहा। The reason is Salman Khan ने बिग बॉस 17 के घर के अंदर अपनी पारंपरिक साप्ताहिक एंट्री की ओर एक दो नहीं बल्कि घर के अधिकांश प्रतियोगियों को स्कूलिंग देने की प्रतिक्रिया शुरू कर दी और उसके ऐसा करने का कारण बेहद स्पष्ट था। जिस तरह से घर में दो प्रतियोगियों ने असाधारण तरीके से व्यवहार करना शुरू कर दिया है, उससे वह खुश नहीं थे। दरअसल हम बात कर रहे हैं विकी जैन और मुनव्वर फारूकी की। सलमान खान ने विकी जैन और मुनव्वर फारूकी पर निशाना इसलिए साधा क्योंकि होस्ट दोनों प्रतियोगियों की योजना और साजिश से खुश नहीं थे। लगभग पूरे एपिसोड में सलमान खान द्वारा विकी जैन और मुनव्वर फारूकी को स्कूलिंग देने के बारे में ही देखा गया है, क्योंकि दोनों योजना बनाने और रणनीति और साजिश रचने के तरीकों को खुलासा कर रहे थे। सारी बातचीत के बीच सलमान खान अपनी बातचीत को विकी जैन की ओर ले जाने की कोशिश करते हैं और उनसे कहते हैं कि जिस तरह से उन्हें घर में एक बोरिंग व्यक्ति के रूप में पेश किया गया है, उसको लेकर वे बेहद चिंतित हैं। जिस पर अंकिता लोखंडे ने अपने पति विकी जैन का बचाव करते हुए कहा कि वह बिल्कुल भी बोरिंग नहीं थे। वह सुनकर सलमान खान विकी जैन और Sana Raees Khan के बीच दोस्ती की ओर इशारा करते हुए एक गुप्त सुराग देते हैं। जब पहले तो अंकिता लोखंडे को मेजबान की गुप्त सुराग की समझ में नहीं आई, तब सलमान खान ने मौखिक रूप से विकी जैन और Sana Raees Khan के बीच हाथ पकड़ने की घटना पर दोबारा गौर किया। इसके बाद भी जब अंकिता लोखंडे को समझ नहीं आया तो सलमान खान ने हाथ से शुरू होने वाले शब्दों जैसे हाथापाई, इसमें मेरा कोई हाथ नहीं है और इसी तरह के शब्दों का इस्तेमाल करना शुरू कर दिया। सोने पर सुहागा के रूप में सलमान खान के हिट गाने आंखों की गुस्ताखियां माफ हो को हाथों की गुस्ताखियां माफ हो में बदल दिया। सलमान खान ने Sana Raees Khan के पेशे की ओर इशारा करते हुए मुनव्वर फारूकी की कानूनी नतीजों के बारे में भी चेतावनी दी। फिलहाल इस बिग बॉस अपडेट में इतना ही। ऐसी ही तमाम बॉलीवुड से जुड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए Reporter Ji. धन्यवाद।